Pyare dosto namaste, मैं आप सभी को welcome करता हूं आपके अपने इस channel helping wheel में। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आप सभी को thank you करना चाहूँगा क्योंकि आप सभी ने हमारे इस channel के पिछले जो series था जो कि home loan के ऊपर बेस्ड था, उसको आप उसके वीडियोस को आपने बहुत लाइक किया, आपने बहुत प्यार दिया दोस्तों। तो दोस्तों आज से हम एक नया loan series start करने जा रहे हैं जो कि business के ऊपर होगा। आप में से बहुत सारे लोग हैं जो कि कुछ नया business start करना चाहते हैं, जो कि कुछ अपने से कुछ करना चाहते हैं, तो उनके लिए क्या-क्या लोन्स अवेलेबल है, उसका प्रोसीजर्स क्या-क्या है, कौन से business क्या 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 loan का क्या-क्या टर्म्स एंड कंडीशंस होता है, इन सब के बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे दोस्तों। तो मैं आशा करता हूं आप पिछले home loan series की तरह हमारे इस business loan series को भी प्यार देंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि आज का हमारा टॉपिक है टाइप्स ऑफ business loan. आज हम डिफरेंट डिफरेंट तरह के अलग-अलग तरह के business loan के बारे में ब्रीफली बात करेंगे। आने वाले वीडियो में हम इसके ऊपर डिटेल डिस्कस करेंगे। तो चल-, चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहला टाइप का business हो गया फंड बेस्ड loan. तो दोस्तों इसको हम डिटेल में समझते हैं। देखिए फंड दूसरा तरह का हो गया नॉन फंड बेस्ड loan. तो दोस्तों business loan दो तरह का होता है, एक है फंड बेस्ड loan, दूसरा है नॉन फंड बेस्ड loan. तो देखिए इसको हम समझते हैं कि फंड बेस्ड क्या होता है, नॉन फंड बेस्ड क्या होता है। So fund based loan, borrowers can withdraw fund any time within sanctioned amount. इसका मतलब है दोस्तों कि मान लीजिए आपने 10 लाख का loan लिया है, तो उस 10 लाख के loan को आप किसी भी टाइम में विड्रॉ कर सकते हो। जैसे कि मान लीजिए आपने 10 लाख loan लिया है, आपका घर का कुछ रिनोवेशन का काम चल रहा है, तो उसमें से मान लीजिए इस महीने आपको 2 लाख चाहिए, द-, एक हफ्ते के बाद फिर से 1 लाख चाहिए, एक हफ्ते के बाद और एक 1.5 लाख चाहिए। तो जब भी आपको पैसा चाहिए होगा आप अपने अकाउंट से विड्रॉ कर सकते हो। तो इस तरह का loan को बोलते हैं दोस्तों फंड बेस्ड loan. तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप एक ही बार में विड्रॉ नहीं कर सकते, जी नहीं दोस्तों, आप जब भी जितना चाहिए, मान लीजिए आपने 10 लाख का loan लिया है, आपको एक ही बार में 10 लाख चाहिए तो एक ही बार में भी आप विड्रॉ कर सकते हो। तो ये हो गया दोस्तों फंड बेस्ड loan. अब नॉन फंड बेस्ड loan क्या होता है? फंड्स आर नॉट विड्रॉन. यहाँ पे आपको विड्रॉ नहीं करना होता है कोई भी फंड। यहाँ पे क्या होता है कि only a guarantee by bank release funds in case of default by borrower. मान लीजिए आपने 10 लाख का loan लिया है और किसी भी कारण आप उस loan को रीपे नहीं कर पाते हो, तो आपके यहाँ पे बैंक ये गारंटी देता है कि ये पैसा को वो खुद दे देगा। पर दोस्तों ये यहाँ पे आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है कि बैंक आपके लिए पैसा क्यों देगा। दोस्तों क्या होता है कि देखिए मान लीजिए आपने कहीं पे एक एफडी किया है, फिक्स्ड डिपॉजिट किया है, तो उसके अगेंस्ट में अगर आप loan लेते हो तो उस केस में ये हो सकता है दोस्तों। तो दे-, तो दोस्तों हम नॉन फंड बेस्ड लोन्स के बारे में वो आगे बात करेंगे, क्या होता है, कैसे होता है। तो चलिए चलिए इस इस वीडियो का हम कंटिन्यू करते हैं। दोस्तों अगला ये यहाँ पे हम बात करेंगे दोस्तों फंड बेस्ड loan के बारे में। देखिए इसका सबसे पहला टाइप का जो है वो टर्म loan होता है। टर्म loan आपने बहुत बार सुना होगा कि term loan, term loan, term loan क्या होता है। तो देखिए दोस्तों टर्म loan वो loan होता है जो कि हम शॉर्ट टर्म के लिए लेते हैं, कुछ ही साल के लिए, एक से पाँच साल के लिए लेते हैं loan, और उस पैसे को हम कि कोई भी चीज़ कंस्ट्रक्शन करते हैं या फिर प्लांट मशीनरी लगाते हैं जिससे कि हमें कुछ ना कुछ इनकम होता रहे। तो देखिए देखिए दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है short term loans to purchase और क्रिएट इनकम प्रोड्यूसिंग एसेट। हम ये एक loan लेंगे और इसका टेन्योर होगा एक से पाँच साल तक। मान लिया आपने पाँच लाख रुपए का loan लिया, इस पाँच लाख रुपए के loan को आप एक ऐसी जगह पे इन्वेस्ट करेंगे जहाँ से आपको रेगुलर कुछ ना कुछ इनकम आता हो। जैसे कि इसका एग्जाम्पल हो गया लैंड एंड बिल्डिंग। आप लैंड खरीद लिए, घर बना लिए, घर पे घर को भाड़े पे दे दिए तो उसके भाड़ा का पैसा आपको आता रहेगा। प्लांट एंड मशीनरी, आप कुछ पैसा loan loan ले, छोटा सा प्लांट लगा रहे हैं, उसको मशीनरी खरीद रहे हैं, उसको कुछ ना कुछ प्रोडक्शन करके मार्केट में बेच रहे हैं, आपको उसका कुछ इनकम आ रहा है। इक्विपमेंट्स कुछ लगा रहे हैं, तो ये हो गया दोस्तों टर्म loan. तो दूसरा टाइप का loan हो गया दोस्तों प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग। देखिए प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग जो होता है वो एक लॉन्ग लॉन्ग टर्म loan होता है। तो long term loans to create और एक्वायर लार्ज साइज्ड एजेट, जैसे कि आपको एक बड़ा सा प्लांट बनाना है तो आपको एक करोड़ दो करोड़ का loan चाहिए, साठ लाख सत्तर लाख एक करोड़ का loan चाहिए, कोई एक बड़ा सा प्लांट बनाना है, बहुत ये जिसमें रियल एस्टेट इन्वॉल्व हो गया, आपको बड़ा सा प्लांट बनाना है, आपको दस करोड़ बीस करोड़ पच्चीस करोड़ पचास करोड़ का loan चाहिए, तो ये बड़ा बड़ा अमाउंट का loan होता है जो कि लॉन्ग टर्म के लिए होता है। जैसे कि मान लीजिए आपको एक स्टील फैक्ट्री बनानी है जिसका कॉस्ट हो गया आपको सौ करोड़ का loan चाहिए, तो ये प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग हो गया। तो तो दोस्तों आम लोगों के लिए प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग इतना नहीं है। आप छोटा माइक्रो प्रोजेक्ट पे अगर काम कर रहे हैं तो पचास लाख साठ लाख सत्तर लाख का आप loan ले सकते हैं। तो दोस्तों इसका टेन्योर हो गया पाँच से बीस साल दोस्तों। तो इसमें भी वही है दोस्तों, आपने एक प्रोजेक्ट डिजाइन किया। हम आगे अपने आने वाले वीडियो में बहुत सारे प्रोजेक्ट्स के बारे में बात करेंगे, जैसे कि पोल्ट्री फार्मिंग हो गया। पोल्ट्री फार्मिंग आप मुर्गी पालन करना चाहते हैं, उसके लिए आपको मान लीजिए साठ लाख या सत्तर लाख या एक करोड़ का loan चाहिए, तो वो loan आप कैसे ले सकते हैं, उसके लिए क्या क्या टर्म्स एंड कंडीशन है, क्या क्या प्रोसीजर है, इन सब के बारे में हम आगे डिटेल में बात करेंगे। तो दोस्तों ये एक लॉन्ग लॉन्ग टर्म लो, loan होता है, इसका मिनिमम पाँच से बीस साल तक रहता है, कुछ कुछ केसेस में पच्चीस साल तक भी रह सकता है दोस्तों। फिर आ गया दोस्तों तीसरा टाइप का हो गया दोस्तों बलून loan. ये एक नया टाइप का loan है।
तो देखिए बैलून जनरली loan में क्या होता है, हम अगर किसी भी कोई भी प्रोजेक्ट शुरू करना चाहते हैं, मैं एक छोटा सा एग्जाम लेता हूँ। मान लीजिए आपने एक, आप एक बाइक खरीदना चाहते हैं, तो बाइक खरीदने के लिए आपको चाहिए एक लाख रुपए। तो बैंक आपको टोटल एक लाख रुपए का loan नहीं देता है जब तक कि आपका सिबिल स्कोर बहुत अच्छा ना हो। वो आपको साठ हज़ार सत्तर हज़ार के आसपास loan देगा, बाकी का जो अमाउंट है वो आपको डाउन पेमेंट देना पड़ता है। तो इस तरह से हम समझ सकते हैं कि ये प्रिंसिपल हो गया। तो ये इस loan में क्या होता है, आपका जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो आपके loan के आखिर में पे करना होगा। नॉर्मल loan में क्या होता है, प्रिंसिपल अमाउंट का loan के जब से शुरू होगा तब से हमें पे करना होता है, पर बलून loan में loan के आखिर में एंड में प्रिंसिपल अमाउंट पे करना होगा। Only interest is paid during the term loan. Term loan के अंदर आपको सिर्फ जितना भी loan लोगे उसका सिर्फ इंटरेस्ट देना होगा और प्रिंसिपल अमाउंट, मान लीजिए मान लीजिए दोस्तों कि आपने एक लाख रुपए का loan लिया, इसको थोड़ा एक एग्जाम्पल से समझते हैं कि मान लीजिए आपने एक लाख रुपए का loan लिया है, तो आपका ईएमआई हर हर महीने दस हज़ार करके दस मंथ का हो गया, तो दस हज़ार इंटू दस एक लाख हो गया। उसके ऊपर कुछ इंटरेस्ट आएगा, मान लीजिए आप ए, हर महीने एक हज़ार रुपये इंटरेस्ट देते हैं, तो इसमें क्या होगा कि हर महीने आप ग्यारह हज़ार ना देके सिर्फ एक एक हज़ार एक एक हज़ार करके देंगे। आपने loan लिया था एक लाख रुपए का, आप दस ई एम आई देंगे हर महीने दस हज़ार, इसका इंटरेस्ट हो गया एक हज़ार, तो ग्यारह हज़ार हो गया। आपको हर महीने ग्यारह हज़ार रुपये देना है। पर अगर आप बैलून loan लेते हैं तो आपको हर महीने सिर्फ एक एक हज़ार ही देना है दस महीने तक। दस महीने तक आपने पूरा इंटरेस्ट दे, दे, दे दिया और बाकी का जो प्रिंसिपल है जो आप एक लाख रुपए का loan लिए हो वो आपको ग्यारहवा महीने देना है, पूरा आपके loan के टर्म के एंड में। तो मैं आशा करता हूँ आपको बलून loan समझ में आ गया होगा दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, उसके बाद हम नया एक अलग तरह का loan के बारे में बात करते हैं जो हो गया वर्किंग कैपिटल loan. ये दो तरह का होता है, एक हो गया कैश क्रेडिट, उसके बाद हो गया ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी। देखिए इसके ऊपर हम एक अलग अलग वीडियो बनाएंगे, कैश क्रेडिट क्या होता है, ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी क्या होता है। देखिए दोस्तों, कैश क्रेडिट होता है एक सिक्योरिटी होता है, secured against inventory, receivables, overdraft facility. आपने ओवरड्राफ्ट के बारे में सुना होगा। ये दो तरह का होता है, सिक्योर्ड और अनसिक्योर्ड। तो दोस्तों इसके बारे में मैं इतना डिटेल में इस वीडियो में बात नहीं करूंगा, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। पर थोड़ा सा मैं सिक्योर्ड और अनसिक्योर्ड loan के बारे में बता देता हूँ। तो दोस्तों सिक्योर्ड loan वो होता है जो कि आप कोई एक चीज़ को गिरवी रख के बैंक से लाते हैं। जैसे कि आपके पास कोई एक प्रॉपर्टी है, उसको आप बैंक के पास गिरवी रखे, बैंक आपको कुछ loan दिया। क्योंकि अगर आप डिफ़ॉल्ट करते हो तो बैंक आपके प्रॉपर्टी को बेच के अपना पैसा रिकवर कर सकता है। तो इसीलिए क्योंकि आप बैंक को कुछ सिक्योरिटी दे रहे हो, इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होता है। अनसिक्योर्ड loan, आप बैंक को कोई भी सिक्योरिटी नहीं दे रहे हो, बैंक आपको ट्रस्ट के बेसिस पे पैसा दे रहा है। तो ये सिबिल स्कोर पे डिपेंड करता है। अगर आपका सिबिल स्कोर 750 से अच्छा है तो आपको अनसिक्योर्ड loan, जो कि personal loan होता है मेनली, वो आपको आराम से मिल जाता है। पर दोस्तों इस क्योंकि आप बैंक को कोई भी सिक्योरिटी नहीं दे रहे हो, इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट थोड़ा सा ज़्यादा होता है सिक्योर्ड loan को, लगभग 15-20 परसेंट के आसपास रहता है। तो दोस्तों इसके साथ साथ और भी बहुत तरह के loan है, जैसे कि SME collateral free loan, government schemes, construction equipment loan, commercial vehicle loan. जैसे कि कमर्शियल व्हीकल, मान लीजिएगा आप कोई ट्रक खरीदना चाहते हैं, बस खरीदना चाहते हैं, उसके लिए आपको loan चाहिए, तो इस सब के ऊपर हम अलग-अलग वीडियो बनाएंगे। तो दोस्तों उसके बाद आ गया हमारा नॉन फंड बेस्ड loan. तो इसमें सबसे पहले आ गया दोस्तों letter of credit. Letter of credit देखिए ये आम लोगों के लिए, आप, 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 आपके जैसे हमारे जैसे आम लोगों के लिए नहीं है। पर लेटर ऑफ क्रेडिट क्या होता है, जो लोग की इंपोर्ट एक्सपोर्ट business करते हैं, आप कोई भी चीज़, आप कोई भी माल आउट ऑफ इंडिया भेज रहे हैं या फिर वहाँ से कोई चीज़ खरीद रहे हैं और इंडिया में डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, वो उस लोगों के लिए होता है। तो दोस्तों ये इसको जनरली हम ट्रेडिंग बोलते हैं। Importer and exporter lack trust. जैसे कि मान लीजिए आप कोई भी चीज़ अमेरिका में बेचना चाहते हैं, अमेरिका को एक्सपोर्ट करना चाहते हैं या फिर कोई भी कंट्री को आप एक्सपोर्ट करना चाहते हैं, तो आप अगर एक्सपोर्ट करे हुए तो वहाँ पर कोई बिजनेसमैन उसको खरीदेगा। तो मान लीजिए उसको पास पैसा, इतना पैसा नहीं है कि वो आपको फुल पेमेंट कर सके। तो यहाँ पे क्या होगा, वो अगर बोलेगा कि भाई रुक जा, मैं आपने जो माल भेजा है वो आपको बोलेगा कि भाई रुक जा, मैं इसको पहले भेज देता हूँ, उसके बाद मैं जो मुझे जो अर्निंग होगी उसमें से तुम्हारा पैसा तुमको दे दूंगा। तो आप तो उस इंसान को जानते नहीं, आपको उसको, उसको लिए छः महीना वेट करोगे नहीं। तो यहाँ पे क्या होता है, बैंक इन्वॉल्व होता है। तो उसके, तो वो इंसान बैंक से पैसा लेगा, आपको पेमेंट करेगा और आप उसका जो अपना business वो चलाएगा और बैंक को इनके इंटरेस्ट के साथ पैसा रिटर्न कर देगा। तो इसको हम बोलते हैं दोस्तों लेटर ऑफ क्रेडिट और ट्रेडिंग। इसकी अभी बहुत डीप चीज़ है, इसके ऊपर मैं उतना डीप में नहीं जाऊंगा। फिर दोस्तों दूसरे तरह का होता है दोस्तों बैंक गारंटी, जैसे कि आपके बिहाफ पे बैंक किसी को गारंटी दे रहा है। तो दोस्तों इसके ऊपर भी मैं उतना डिटेल में नहीं जाऊंगा, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा दोस्तों। दोस्तों ये हो गया हमारा टाइप्स ऑफ loan का बेसिक्स। अब नेक्स्ट वीडियो से हम एक एक करके अलग अलग तरह का business का loan कवर करेंगे, जैसे कि पोल्ट्री फार्मिंग हो गया, बस loan हो गया, ट्रक loan हो गया, जो भी चीज़ है, जो भी loan है जो कि आप business पर्पज़ के लिए करना चाहते हो। तो दोस्तों अगर आप भी कोई एक business शुरू करना चाहते हो तो और उसके ऊपर आपको loan चाहिए तो प्लीज़ हमें कमेंट कीजिए, हम उसके उस पर्टिकुलर टाइप का बिजनेस के ऊपर एक वीडियो डिटेल में बना देंगे जो कि आपको बहुत मददगार हो सकती है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद दोस्तों।